वेलकम टू लग्की एक्जाम यूटूब चैनल आज का हमारा टॉपिक है SSC CGL 2018 में पूछे गए Economics के Questions यह जो exam कंड़क्ट हुआ था वो 4 जून 2019 से 13 जून 2019 तक हुआ था तो इससे related जो हमारा other topics हैं जैसे की Ancient, Medieval, Modern, Physics, Chemistry, Biology यह already uploaded है अगर आपने नहीं देखा तो इसका link जो है हमारे description में आपको मिल जाएगा तो वहाँ से आप इसे देख सकते हैं और Economics के बाद जो हमारा next topic होगा वो होगा quality और Sports के topic देन आफटर physical geography और Indian world geography तो inside topic को भी cover करेंगे तो चले start करते हैं और आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe भी कर दें और इस वीडियो को like भी कर दें ताकि और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहें चले start करते हैं हमारा first question है question number one which country was the first to implement goods and service tax GST तो GST लाग करने बाद जो पहला दे से वो कौन है SSC के एक्जाम में या railway के एक्जाम में या फिर और भी जितने एक्जाम से state PSC इसा में भी आ सकता है तो 1954 में GST इंप्लिमेंट किया था फ्रांस ने इसके बाद क्या हुआ और भी जो country है जपान साथ कोडिया UK इन में भी GST लग गया था तो GST जो है एक अच्छा उपाय है एक अच्छा टेक्षेसन उपाय है या अच्छा सा है जैसे कि इंडिया में भी GST लगा हुआ है लोग इसे अच्छे नहीं मानते है GST को लेकिन ऐससे इसको अच्छे से handle किया है GST को तो ये बहुत ही अच्छा टेक्निक है जिसके तुरू economics को मजबूत किया जा सकता हूँ नेक्स्ट क्वेशन है हमारा क्वेशन नमबर टू एक आर्थिक स्थिती जहां पर एक ही खड़िदार हो लेकिन विक्रेता जो होगा जो सेलर्स होगा वो बहुत ज़्यादा हो तो उसे क्या बोलते हैं तो जैसा कि आपको पता है मोनोपोली क्या होता है मोनोपोली में क्या होता है वहाँ पे जो सेलर होता है वो कितना होता है सेलर एक होता है और buyer कितना होता है, वो बहुत ज्यादा होता है, many होता है, internet होता है, मांग चलो, तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर monopoly होता है, और जब इसका उल्टा हो जाए, जब इसका उल्टा हो जाए, तो क्या हो जाएगा, monopsoni हो जाएगा, monopsoni क्या होगा, जहाँ पर buyer क्या होगा वहाँ पर buyer एक हो जाएगा लेकिन जो seller होगा वो बहुत ज्यादा होगा तो किसे उसे क्या बोलेंगे उसे बोलेंगे monopsoni और इसका अंसर हो जाएगा option number 4 क्योंकि यहाँ पर पुछा जा रहा है one buyer and many sellers one buyer और many sellers में हमारा answer हो जाएगा monopsoni और monopoly का होगा जब seller एक हो और buyer ज्यादा हो तो यह जो monopsoni होता है यह imperfect market condition होता है इसके लावाद जो monopoly होता है वो भी एक imperfect market condition होता है exam में यह भी आ सकता है कि imperfect market condition इन में से कौन होता है तो monopsoni भी होता है और monopoly इन दोनों का क्या होता है imperfect market condition भी होता है next है हमारा question number third question number third है हमारा what is the name given to the graph that shows all the combination of two communities that a consumer can afford at given market prices and within the particular income level in the economic terms, तो उस graph का नाम बताना है, उस curve का नाम बताना है जिसमें क्या होता है, जो two community होगा, जो consumer जो है उसे afford कर सकता हो और उसके income के अंदर आता हो तो उसे क्या बोलते हैं, तो ये चार option दिया गया है तो अगर ये चार option दिया गया है तो समझो कि exam, जो next exam आएगा, उसमें से कोई भी एक options उठा के उस पर questions पूछा आ सकता है तो ये भी आम लोग को देखना है, इन चारों को तो सबसे पहले demand curve जो आपको क्या होता है कि जो कोई product बनता है उस product में जो भी input है input यानि कि जैसे कि capital हुआ, labor हुआ उस दोनों का जो cost होगा वो same होना चाहिए चाहे आप, जैसे कि आपका labor है labor अगर 9 हो गया और capital आपका 2 हो गया या फिर labor कम हो गया, कम use किया गया capital जादा use किया गया तो इन दोनों का जो cost है, वो क्या होना चाहिए वो equal होना चाहिए, same amount होना चाहिए that is called ISO cost line तो ये भी इसका answer नहीं होगा क्योंकि ये producers के behavior पर depend करता है, ये हमारा जो है ये consumer पर depend नहीं करता है तो ये भी नहीं होगा, next है हमारा supply curve, तो supply curve क्या होता है ये simple सा है, supply curve भी जो होता है वो relation होता है price और quantity का तो price और quantity का जो relation होता है उसे बोलते है supply curve तो ये भी हमारा consumer से related नहीं है next जो हमारा option है, वो है budget line तो budget line क्या होता है, budget line होता है जिसमें कि 2 communities जैसे कि कोई consumer खरीद रहा है तो उसका जो market price होगा और उसको जो खरदेगा, वो जो खरदेगा वो क्या हो, उसके income के अंदर ही आना चाहिए उसके income के अंदर ही वो आना चाहिए चाहए वो quantity जो माले y का इतना खरीद लिया हो और x का इतना quantity खर लिया हो तो इसके income के अंदर ही आना चाहिए, किसी consumer का वो दो communities, यह बताता है कौन बताता है, यह बताता है budget line, मतलब budget line के अंदर ही वो दोनो communities को वो खरीच सके, that is called budget line, और यह हमारा correct answer होगा, जैसे कि आप इस statement में भी देख सकते हो, जो questions हमारा पुछा गया है, वहाँ पे पुछा यह बताता है कि all the combination of two commodities that a consumer can afford at given market price, within the particular income level in economic terms, मतलब दो community को जो consumer खर देगा, जो दो product को खर देगा, वो market price के अंदर ही होना चाहिए, और उसके income level के अंदर होना चाहिए, उसके budget line के, budget line के अंदर ही होना चाहिए, वो product, यह इसका कहना है, तो यह किसा कहना है, यह budget line यह कहन है, तो यह है हमारा answer, option number four, और ISO cost line जो important है, आने वाल exam में पुछा सकता है, ISO cost line क्या है, तो ISO cost line जो है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि यह producers behavior है, जो producers है, जो companies जो बनाएगा, उस पर depend करेगा, producers पर depend करेगा, ISO cost line, इसके बाद किस पर depend करेगा, इसके बाद depend करेगा, कि total inputs जो होता है, उस total inputs का amount होगा, जो जिससे वो product बनेगा, वो total inputs का amount होगा हमें सा equal होना चाहिए, same होना चाहिए, that is called ISO cost line, यह भी exam में आने वाल exam फिलिए important है, next है हमारा question number four, question number four है, in which year was the term gross happiness index coin by the fourth king of Bhutan, Jigme Singhे, Wang Chu, तो जो gross happiness index है, किसने coin किया था, यह exam में आ सकता है, क्योंक कि यहां पर पुछा जा रहा है, date, year पुछा जा रहा है, year तो 1972 है, जिसमें किसने बताया था, तो भुटान की जो राजा है, Jigme Singhे, Wang Chu, यह भी important है, Jigme Singhे, Wang Chu, ने gross happiness index coin किया था, सब्द दिया था, तो यह भी important है, इसके लाबाँ 1972 भी important है, तो हमारा answer, option number four, next है हमारा question number five, which of the following public sector undertakings, PSU's, was accorded the महारतना status in February 2013, तो 2013 में जो महारतना status दिया गया है, तो किसको दिया गया है, 2013 में BHEL और GEL को दिया गया था, महारतना status, तो महारतना status, BHEL और GEL को 2013 में, यह questions उतना important नहीं है, क्योंकि आप बोल सकते हो कि यह बहुत पहले की बात है, आसे 6 साल पहले की ब में जने है, LUCENT में, और यह questions current type का नहीं है, फिर भी यह पुछा जा रहा है, तो खेर, इसका current transfer होगा BHEL भेल, next हमारा question number 6, name the first Indian budget carrier to join the International Air Transport Association, IATA, तो International Air Transport Association जो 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 IATA join किया है, जो first Indian budget carrier है, तो यह important है, कि first Indian budget carrier जो है, वो कौन सा है, वो spice data है, जिसने IATA को join किया है, next question है, question number 7, which of the following economic activities employs the maximum number of people in India, तो maximum number of people, जो economic activities में है, तो इस चार में से आपको पता ही होगा, यह agriculture है, हमारे देश में agriculture सबसे जादा है, और इस agriculture में approximately 50% जो एप्टी परसे है, इसी में है, और यह हमारे total 18% GDP का है, तो यह था हमारा answer, option number 3rd, next हमारा question number 8, if there is a lack of money supply in comparison to the supply of goods and services, then the possible consequence would be, यानि कि माल और जो सेवा होगा, उसकी आपूर्ती जादा होगी, यानि कि goods and services होगा, goods and services होगा, वो जादा होगा, with respect to कि धन जो होगा, चो money होगा, उसका supply कम होता है, अगर money supply कम होता है, और goods and services का supply ज्यादा होते रहता है, तो क्या होगा, तो इससे क्या हो सकता है, आप खुद समझ सकते हो, कि इससे deflation आएगा, जैसे कि माले कोई product है, 100 product बना, और इसका कीमत है, हर एक product का 10 रुपया, और धीरे-धीरे क्या हुआ, यह product तो बनते र है, बरते जाएगा, और यह कोई खड़ी देगा नहीं, क्योंकि money तो है नहीं, जब money नहीं है और कोई खड़ी देगा नहीं, तो क्या होगा, यह जो product है, product का कीमत क्या होगा, घट जाएगा, घट जाएगा, यानि कि क्या हैगा, deflation आ जाएगा, तो हमारा answer हो जाएगा, option number two, या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हो, nowadays जैसे कि आपको पता है कि अभी हमारे देश में आर्थिक मंदी है, लोगों का यह कहना है कि अभी आर्थिक मंदी है, तो इसमें automobile sector जो है, automobile sector में क्या है, लोग अभी car नहीं खड़ीद रहे हैं, क्योंकि उनके पास money supply जो है, वो ही न बनेगा, परसो भी 10 car बनेगा, इस तरह से car बनते ही जाएगा, लेकिन money supply नहीं रहने के कारण, लोग तो car नहीं खर देंगे, इसलिए car company ने अभी आप देख रहे होंगे कि car company ने क्या किया, उस car का rate को कम कर दिया है, तो दाम कम कर दिने से क्या होगा, जो लोग के पास पै पकी money supply ही नहीं है, इसलिए ये क्या हो गया, ये हो गया deflation, हमारा answer हो जाएगा option number 2, next हमारा question number 9, a sustained rise in the general price level in economy is called, तो अभी हम लोग ने deflation देखा था, जिसमे price level कम हो रहा था, क्यों कम हो रहा था, क्योंकि money supply ही नहीं था, तो वहाँ पर क्या हो रहा था, महाँ पर deflation हो रहा जाया, price level जब बरते जाएगा, तो वो क्या होगा, वो inflation हो जाएगा, तो हमारा answer हो जाएगा option number 3, option 3 is the correct answer, next हमारा question number 10, the banking regulation act was passed in India in, तो जो banking regulation act 1949, जो पहले था क्या, पहले था banking companies act 1949, लेकिन ये पास हुआ था 1949 में, banking companies act के नाम से, बाद में 1966 में क्या हुआ, ये banking regulation act के नाम से जाना गया है 1966 में, लेकिन ये पास हुआ था 1949 में, तो यहाँ पर जो answer होगा, वो होगा option number 1, और यहाँ पर 1966 कोई option भी नहीं है, इसलिए हमारा answer 1949 हो जाएगा, और अगर यहाँ पर questions पुछा जाता, कि banking companies act तो 1949 होता, अगर banking regulation act पुछा जाता, और 1966 option होता, तो हमारा answer 1966 होना चाहिए था, जो correct answer होता है, लेकिन यहाँ पर नहीं है, और 49 दिया हुआ है, तो जो act पास हुआ था, वो act पास हुआ था, 49 में, और सिर्फ नेम चेंज हो गया था, banking regulation act, 1966 में, और यह लेकिन पास हुआ था, 49 में, तो हमारा correct answer हो जाएगा, option number first, 49, next हमारा question number 11, what is India's rank in 2019 world happiness report, तो world happiness report में जो हमेशा number one आता है, वो इन 4-5 country में ही आता है, जो आपको दिख रहा है, यह 4-5 country, हमेशा ही number one होते है, जिसमें 2019 में फिल्लेंड हुआ, कभी फिल्लेंड होता है, कभी Norway भी आता है, Denmark भी आता है, तो generally फिल्लेंड होता है, वो number one पे ही चल रहा है, यह भी आपक question number 12, minimum support price, MSP is recommended by, तो MSP जो है, वो किसके दर recommend किया आता है, तो यह MSP जो है, किसके लिए होता है, यह agriculture product होता है, उसके लिए use किया आता है MSP, minimum support price दिया जाता है agriculture product पे, तो कौन देगा, कौन से commission देगा, तो यह commission देगा, commission for agriculture cost and prices, option number four is the correct answer, next हमारा question number 13, global business summit 2019 was held in, तो इस तरह कि जो questions है, वो अच्छे खासे questions पुछे जाते हैं, business summit से related, तो अगर आपको इस पे related video चाहिए, जो सिर्फ सिखर सम्मेलन हुआ, या फिर उधगाटन कहां पे होता है, तो इस तरह के video आप हमारे description जाके, वहां पे link में दिया हुआ है, current affairs related, जिसमें हम लोगों ने बहुत सा permit 2019 जो हुआ था, कहां पे हुआ था, तो ये New Delhi में हुआ था, option number third, next है हमारा question number 14, तो question number 14 है, who founded the Indian Statistical Institute on 17 December 1931, तो 17 December 1931, तो 17 December 1931 को Indian Statistical Institute, ISI, किसने found किया था, किसने अस्थापना किया था, तो PC महल बोनिस ने, PC महल नो बीस ने, इसकी अस्थापना की थी, तो option number first is the correct answer, next है हमारा question number 15, Asian Development Bank ADB, in its outlook supplement has retained India's growth forecast at 7.3% for the current fixer 2018-19, and 2020 के लिए कितना percent रखा है ADB ने, बस ये आप समझ लो, तो ये कितना रखा है, ये रखा है 7.6, इसका correct answer होगा, तो ये है economic pay based, जो current affairs है, उससे ये related questions है, और ये बहुत ही simple questions है, अगर आप economic current affairs को follow करते हो, तो उसमें आप ADB का हुआ, या MODE का हुआ, ये जो credit देता है, जो भी percentage देता है, इंडिया growth का, वो पुछा दाता है exam में, तो ये important है, इसका आपको याद रखना है, इसका answer है 7.6, जैसे कि next year आपका SSE का exam होगा 2020 में, तो हो सकता है 2020-21 के लिए, या पुछा दा सकता है, कि कितना percent ADB दारा दिया गया है, growth के लिए, ये था हमरा पंदरे number questions, next question है हमारा, question number 16, which of the following was the most important characteristic of India's trade, throughout the colonial period, जैसा कि पता है कि इंडिया में जो भी product बनता था, उसको export कर दिया आता था बाहर, जो भी मतलब food grain हुआ, cloth हुआ, kerosin तेल हुआ, जो भी हुआ, तो उसको बाहर export कर दिया था, तो export surplus था, और export के बदले ऐसा नहीं था कि इंडिया में उसके बदल में gold आ रहा हो, या फिर silver आ रहा हो, इसा कुछ भी नहीं होता था, या cash flow भी नहीं होता था, जितना भी समान यहां पर था, सारे समान को England भे दिया आता था, जिससे क्या होता था, हमारी इंडिया में जो धन थी, उसकी कमे हो जाती थी, इसी पे based दादा भाई नियोलोजी इंडिया में drain of wealth theory बताया था, 1867 में और उन्होंने इसका mention भी किया था, अपने book में, और उनका book था, Poverty and Un-British Rule in India, जिसमें उन्होंने बताया था, drain of wealth theory, उसमें क्या होता था, उसमें होता था, export surplus, जिसमें food gains, clothes और kerosene और बहुत सारे product है, उसको बाहर भीजा आता था, और उसके बदले में gold और silver या फिर जो cash होता था, वो नहीं आता था इंडिया में, that is called drain of wealth theory, तो इसलिए यहाँ पर जो answer हो जाएगा, वो हो जाएगा, option number 4, export surplus, निर्यात अधिसेश, नेक्स्ट है हमारा question number 17, in its global economic outlook report, Fitch rating cut India's economic growth forecast for the next financing year, 2019-20, starting from April 1 to Dash, from its previous estimate of 7%, तो मैंने आपका भी बताया था, कि आभी हम लोग ने देखा भी था, ADB का, अब यह पुछा जा रहा है, Fitch ratings, इसके बाद Moody's है, उसका अलग है, Lehman Brothers, sorry Lehman Bank के उसका अलग है, इस तरह से बहुत सारे इससे, ratings आते हैं, जो exam में आते रहता है, तो यहाँ पुछा जा रहा है, 17 नमर questions, next है हमारा question नमर 18, the best financing year of the calculation for the All India Index of Industrial Production is, तो All India Index of Industrial Production, IIP जो होता है, इंडेक्स of Industrial Production, यह बेसीकली क्या होता है, यह growth जो हमारे economic sector में होता है, जो growth होता है, जो ग्रोथ होता है, जिसे कि manufacturing में, या फिर जो भी service sector है, या फिर माइनिंग में, electricity जो भी है, जो भी growth होता है उस growth को उस year में calculate करके रखा जाता है और जो next year होता है next year जो growth हुआ इस growth से उसको क्या किया रहता है compare किया रहता है कि suppose इहां पे जो growth है माले 500 हुआ है और इहां पे जो growth हुआ है वो 1000 हुआ है तो कितना percent growth increase हुआ है तो यह जो growth होता है इसको रखा जाता है that is called reference growth rate यही reference जो होता है इसको लोग बोलते है index of industrial production और उसका base बनाया जाता है financial eager का तो जैसे की जो base year था पहले 24.95 था उसको बाद में जो base year इसको आगए करके 21.12 किया गया और यह जो किया गया गया कब किया था यह 2017 किया गया था तो यह था तो यह था हमारा जो answer हो जाएगा base year जो है हमारा 2011-12, जो पुराना बुक है, पुराने बुक में 2004-05 मेंशन होगा, जो गलत है, हमारा जो correct answer हो जाएगा, हो हो जाएगा, 2011-12, और ये कब हुआ था, ये 2017 में इसको change किया गया था, तो इसलिए 2017 से पहले का जो बुक होगा, उसमें मेंशन होगा, 2004-05, जो गलत है, हमारा next question है, question number 19, what does the lorange curve indicate, तो lorange curve क्या indicate करता है, तो ये income distribution को indicate करता है, option 2 is the correct answer, और ये जो lorange curve हुआ, या फिर जो हमारा गिन्नी कोफिसेंट हुआ, इस पे जो है SSE, अच्छे खासे questions पुछते हैं, क्योंकि ये SSE का favorite topic है, lorange curve हुआ, गिन्नी कोफिसेंट हुआ, इस तरह के जो word है, तो ये बहुत ही simple सा questions है, और ये previously बहुत बार पुछा जा चुका है SSE में, तो इसे आप याद कर लें, आने वाले exam के लिए बहुत ही important है, next question है, question number 20, question number 20 है हमारा, in economic terms, what do we mean by intermediate goods, तो जैसा कि आपको नाम से लग रहा है intermediate, जो भीच का हो, यानि जो हमारा final product बनता है, तो इ बनते हैं, that is called intermediate goods, जैसे कि आप ये समझ लो कि कोई car है, कोई car में, जो हमारा बहुत सारे component है, जो हम बनते हैं, जो यूज करते हैं, तब जाके एक car बनता है, तो जो भी component है, जैसे कि ये wheels हो गया, या इसका body parts हो गया, या और भी जो parts होते हैं, ये parts जो बनता है, उससे पह पहले, ताकि एक final product बन सके, तो ये जो initial product है, wheels हुआ, body parts, ये सब क्या है, ये सब intermediate products हो गया, intermediate goods हो गया, तो हमारा correct answer क्या होगा, वो होगा, goods sold between industries for the sale or production of other goods, option one is the correct answer, जैसे कि आप इस figure में भी देख सकते हो, कि जो intermediate goods होता है, सपोज यहां पर दिखाया जा रहा है कि salt, तो salt क् नमक बनाया गया किसी दूसरे company के दौरा, और इसी salt का use करके, जो नमकीन बनता है, जो bread बनता है, वो bread जो बनता है, वो final product हो गया, तो salt इस company के लिए intermediate product हो गया, तब जाके ये bread बना या फिर जो नमकीन बनता है वो, तो intermediate goods समझ में आगया हो आपको, और intermediate goods जो है, उसको हम कभी कभी जो है, consumer भी use करता है, जैसा कि यहाँ पर example पर आपको दिख रहा होगा कि salt कम लोग directly use भी करते हैं, घर के लिए, तो intermediate goods जो है, वो घर में भी use कर सकते हैं, और जो company के लिए, जो intermediate products है, ताकि final products बन सके, उसके लिए भी use करते हैं, तो यह था हमारा intermediate goods, next question है, question number 21, the demand for a commodity or service, which is a consequence of the demand for something else is called, तो जैसा कि आपको पता है, demand जैसे कि एक direct demand है, direct demand यानि कि जो consumers goods होता है, जो direct use करते हैं हम लोग, that is called direct demand, consumer goods जो होता है, वो direct या भी इसको बोलते हैं, autonomous demand भी इसे बोलते हैं, एक होता है composite demand, तो composite demand क्या होता है, किसी एक product से जो हम लोग तरह तरह के product नाते हैं, तो जो तरह-तरह के product ना है, that is called composite demand, जैसे कि माले आपका दूद है, milk है, इस milk से हम लोग क्या-क्या बना सकते हैं, इस milk से butter बनता है, दही बनता है, cheese बनता है, और जो sweets बनता है, जो भी इसका product बनता है, इस milk से, तो यह जो product हो गया, यह हो गया composite demand, और इसमें यह हो सकता है कि Suppose butter का अगर घ्माड जाधा हो गया तो Obviously की बांकी का दिमाड क्या हो जाएगा बांकी का डिमाड तो रहेगा लेकिन वहाँ पर सप्ली कम हो जाएगा सबोस्थ बटर का demand बढ़ गया तो ज्यादा milk जो है इस बटर को लाने हम लग जाएगा तो अब वैसलिए है कि बांकी का जो product है उसका जो supply होगा वो कम हो जाएगा तो इसके लिए हम लोग composite demand का use करते हैं और जैसा कि आपको पता है derived demand क्या होता है derived demand होता है जैसे कि कोई product बना है final product उस final product बनने से पहले जो product बनाया जाता है जो product का use करके final product बनता है final consumption जो होता है किसी product का तो उसे बोलते हैं derived demand यानि कि जो final product बनने से पहले जो demand होता है बीच का जो producers goods का उसे बोलते हैं derived demand तो हमारा यहाँ पे जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा option number 4 कि consequence for the demand for something else यानि कि किसी का demand हुआ initial product का उससे जो हमारा final product बना तो यह जो demand हुआ initial product है intermediate product जो भी है उसके तुरू जो final product बना तो यह initial product जो है that is इसका जो demand होगा that is called derived demand तो हमारा answer हो जाएगा option number 4 next है हमारा question number 22 which economics gave the theory of opportunity cost तो opportunity cost जो होता है इसके बारे हम लोगों बात करेंगे बात के किसी lecture में तो opportunity cost किस ने दिया था तो यह दिया था Godfreyd Hebreller ने तो option 4 is the correct answer Godfreyd Hebreller ने एसे opportunity cost नामक थेवरी दिया था next हमारा question number 23 as per manix principle of economics the standard of living of a country depends on the countries तो इनका जो theory है manix principle of economics इनका कुछ point है 10 principles है जो आपको याद होना चाहिए क्योंकि इसी 10 principles पे ये questions पूछा गया है हो सकता आने वाल exam में ये 10 principles में से कोई पूछ दे क्योंकि अगर एक पूछा या था हो सकता है next exam में बाकी का जो principle से वो भी important है तो ये 10 principles में जो important है जिस पे आ सकता है तो वो है सबसे हमारा ये cost of something is what you give up to get it तो इसमें से जो एक point पूछा गया है वो point है country's standard of living depends on its ability to produce goods and service तो ये इसका answer हो जाएगा जो इन्होंने दिया था और इसे भी आप अगर logically use करोगे logically किसी चीज़ को समझोगे तो आप आराम सी ये समझ सकते हो जैसी कि price rises when the government prints too much money ये simple सा है जब भी government ज्यादा money print करेगा तो obviously कि price भी उसका increase करेगा और जिसे कि ये हो गया अगर goods and services किसी country में produce हो रहा है तभी जाके किसी country का standard वो क्या होगा वो भरेगा तो इस तरह से हमारा total 10 points है जो आपको पता होना चाहिए क्योंकि इसी points में पुछा जा सकता है तो यहाँ पे पुछा जा रहा है कि the standard of living of a country depends on the countries तो क्या होगा जैसा कि आपको यह option दिख रहा है कि किसी country का जो standard है living standard वो तभी भरेगा जब वहाँ पे उस country में goods और service जो होगा वो प्रोड्यूस होगा तभी तो बिकिएगा तभी जाके उनके पास पैसे होंगे और वो उनका standard of living वो भरेगा तो यही हमारा correct answer होगा और जैसे कि government policy से कुछ नहीं होता जब तक वहाँ प होगा तो फिर क्या होगा कोई फाइदा नहीं है कि वेज ज्यादा भी रहे कम भी रहे उसे कोई मतलब नहीं है तो हमारा correct answer होगा option no.4 cost लगा इस material को बनने में जो भी माले इसमें जो cost लगा इसका cost इसका cost यह सारा cost जो और के जो होता है और that is called fixed cost और इसके बाद जो यह output बनने के बाद जो इसका cost हुआ that is called variable cost आउट बनने के बाद जो cost हुआ इस ए product का यह हो गया हमारा variable cost तो यह पूछ रहा है कि अगर output 0 हो अगर output ही 0 होगा तो variable cost क्या होगा यह भी 0 हो जाएगा क्योंकि variable cost depend करता है output पे ठीक है और जो fixed cost है वो output पे depend नहीं करता है fixed cost जो होता है जो input है उस पे depend करता है इसलिए variable cost क्या हो जाएगा वो हो जाएगा 0 option number 2 is the correct answer जैसे कि आप ए example भी देख सकते हो माले की कोई car बनता है क और यह car बना उस car में बहुत सारा जो प्रॉपर यूज डो यूज किया गया तो यह जो जो फिक्स्ट कॉस्ट कोस्ट हो गया और यह कार बनने के बाद कर चला ही नहीं क्यों नहीं चला क्यूंए टूट गया या फूट गया या कि सी कार अवस खराब हो गया यहे मतलब बे तो हमेशा रहेगा तो यह हमेशा क्या रहेगा जो raw material का जो cost होगा वो हो जाएगा तो यहां पूछा जाएगा variable cost output अगर 0 है तो क्या होगा तो यह हो जाएगा 0 option 2 is the correct answer next हमारा question number 25 the interest rate charged by banks on short term loans to their largest most most secure and most credit worthy customer is called तो जो interest rate दिया जाता है bank के दोरा जो लिया जाता है interest rate on short term loans किसको जो सबसे अच्छा customer होता है वो जो सबसे अच्छा customer होता है उससे जो interest rate लिया जाता है short term loans के लिए उससे क्या बोलते हैं तो उससे बोलते हैं prime lending rate option 1 is the correct answer prime lending rate मतलब जो उस bank का जो सबसे अच्छा customer है उस customer से जो interest rate लिया जाता है that is called prime lending rate option 1 is the correct answer next हमारा question number 26 cash reserve ratio CRR is calculated as a percentage of each banks तो जो cash reserve ratio होता है नगत आरक्षी अनुपाग कि गन्ना परते एक bank के किसी होता है जो percentage लिया जाता है जो percentage RBI के साथ रहता है maintain करना पड़ता है RBI के साथ RBI के साथ कुछ percentage maintain करना पड़ता है सारे bank को तो यह जो CRR के थूर होता है तो CRR कितना percent होता है और क्या होता है तो वो होता है net demand and time liabilities जो भी demand deposit जो भी bank के पास है या फिर जो long term जो उनके पास FD हो गया यह सब time liabilities यह सब मिला के इसका जो 4% होगा वो 4% जो है RBI के साथ maintained होगा तो यही पुछा जा रहा है CRR की गन्ना जो होता है परतिक बैंक के net demand and time liabilities के परतिसत के रूप में की जाती है तो इसका अंसर हो जाएगा option number 2 और यह generally कितना होता है यह होता है 4% नेच्ट है मारा question number 27 The UN's Economic and Social Council elected DASH to the 18-member committee CESCR for the Asia-Pacific seat in 2018 United Nations Economic and Social Council elected DASH to the 18-member तो कौन है वो तो है पृतिसन पृतिसन को CESCR के लिए चुना गया है जो Asia-Pacific seat होगा उसके लिए चुना गया है किसके दौरा चुना गया है United Nations का Economic and Social Council के दौरा चुना गया है तो यह है पृतिस्वरन यह एक current affairs questions है Next question है हमारा question number 28 A substantial increase in capital expenditure और revenue deficit leads to तो जो increase होगा capital expenditure में यानि कि मुझीकत वे में जो increment होगा या फिर जो revenue deficit यानि कि राज़स घाटे में जो increment होगा उसके कारण यह कहां की और ले जाएगा तो राज़स घाटे में increase होगा तो यह जो है fiscal deficit राज़कोसिय घाटा की तरफ जाएगा तो हमारा answer हो जाएगा option number 2 और इस राज़कोसिय घाटा में जो borrowings होता हूँ वो include नहीं होता है अगर borrowings include हो जाएगा तो that is called budget deficit जो हम लोग आगे भी देखेंगे एक questions में इसके अलाबा जो primary deficit क्या होता है primary deficit होता है जो fiscal deficit हो गया इस साल का current year का और उसमें जो interest payment हुआ last year जो borrowing जो भी लिया गया था उस पे जो interest आया उसके interest के जो payment हुआ वो वो minus करने से जो बचेगा उसे बोलेंगे primary deficit और यहाँ पर जो answer हो जाएगा option number two fiscal deficit अगर capital expenditure increase करेगा या revenue deficit increase करेगा तो यह कहां की ओले जाएगा fiscal deficit की ओर जाएगा option two is the correct answer next हमारा question number 29 when the fiscal deficit is high what happens to prices तो जब भी fiscal deficit high रहेगा तो price में क्या अंतर आएगा तो price जो होगा उसमें कोई direct impact नहीं होगा ऐसा कोई relation नहीं है economy में जो यह बताए कि fiscal deficit और price में कोई relation भी है यानि कि अगर fiscal deficit high है तो price बढ़ेगा यह घटेगा ऐसा कुछ कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कहीं भी mention नहीं है लेकिन generally क्या होता है जब भी fiscal deficit बढ़ता है तो जो government होता है वो central bank यानि कि RBI से मदद लेता है और RBI new currency छापता है जिसके कारण जो influencer pressure है जो inflation है वो उस पे दवाव पड़ता है वो बढ़ जाता है ऐसा होता है और नहीं भी हो सकता है इसलिए कोई direct impact नहीं होता है प्राइस पे तो हमारा answer हो जाएगा option no.2 तो generally क्या होता है जो inflation वो बढ़ता है लेकिन ऐसा कोई confirm नहीं है कि वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा ऐसा कहीं mention नहीं है इसलिए there is no direct impact on prices होगा answer next हमारा question no.30 what is the value of all tangible resources such as raw materials and labor that are used in the production process called जो भी raw material or labor होगा उसका जो cost होगा उसको क्या बोलते है उसको बोलते है real cost हमारा answer हो जाएगा option no.2 real cost next हमारा question no.31 a marketplace in which a final good or service is bought and sold is called the marketplace जहां पे goods or service जो खरिदा बेचा जाता है उसे क्या बोलते है उसे बोलते है product market option 4 is the correct answer next हमारा question no.32 what is the economic impact of increase in productivity of firms तो यह पुछा राइक economic impact क्या होगा और अगर firms का जो productivity है वो बढ़ेगा तो दो टर्म होता है एक होता है production और एक होता है productivity production अगर increase कर रहा है तो इसका मतलब यह हुगा कि वहाँ पे जो भी input है वो input दिया जा रहा है तभी जाकर production increase करेगा आउट्पिट भी नहीं होगा अगर input जाद देंगे तभी output जादा होगा that is called production और productivity होता है productivity यानि कि जो input है वो input constant यह जो input है यह क्या है यह constant है यह बढ़ नहीं रहा है लेकिन इसके बावजूद भी जो output आ रहा है जो output है वो क्या है वो बढ़ रहा है that is called productivity यानि कि जो constant input पे जो output होगा वो भरते जा रहा है तो इसका मतला में जो economics है वो economy जो हमारा है जो country का होगा वो बढ़ेगा वो भी बढ़ेगा क्यों बढ़ेगा क्योंकि input तो आपने बढ़ाया नहीं लेकिन उसके वाबजूद भी output बढ़ गया that is called economy भी क्या होगा वो भी increase करेगा वो भी बढ़ेगा यानि कि जो GDP होगा जो gross domestic product होगा वो GDP भी क्या होगा वो भी increase करेगा तो हमारा answer हो जाएगा option number 4 increase in gross domestic product क्यों क्योंकि यहाँ productivity बढ़ाया यानि कि input आपका constant है इसके वाबजूद भी output जो है वो भढ़ा है तो हमारा answer हो जाएगा option number 4 next question है हमारा question number 33 what would happen to the demand curve when there is an increase in price of substitute product तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि substitute product क्या होता है तो substitute product होता है जिसे कि Coca-Cola और Pepsi आप Coca-Cola भी पी सकते हो आप Pepsi भी पी सकते हो तो यह दोनों एक दूसरा मतलब एक नहीं भी है तो आप दूसरा use कर सकते हो that is called substitute product अब यह पूछ रहा है कि demand curve में क्या अंतर आएगा अगर एक product का price increase कर दिया जाएगा यानि Coca-Cola का price अगर increase कर देंगे तो इसके कारण जो Pepsi होगा उसका demand curve होगा वो उसमें क्या अंतर आ जाएगा यह पूछा जा रहा है तो जैसा कि आपको पता है Coca-Cola कदर price increase होगा तो price increase होने के कारण इसका quantity होगा लोग उसका quantity कम use करेंगे ठीक है लेकिन Pepsi का quantity होगा वो तो भरते चला जाएगा price होगी रहेगा और quantity क्या होगा वो increase हो जाएगा इसलिए जो हमारा demand curve होगा वो outward हो जाएगा इसका demand curve outward हो जाएगा substitute product का जैसा कि आप यह figure में भी देख सकते हो कि अगर Coca-Cola का price increase कर गया P1 से P2 तो क्या होगा जो हमारा demand जो quantity था वो क्या होगा घट गया Q2 हो जाएगा तो घटने कारण लेकिन demand तो overall demand है यह तो overall demand होने कारण जो Pepsi का demand वो बढ़ जाएगा तो Pepsi का demand बढ़ जाएगा तो इसका demand curve क्या हो जाएगा यह outward हो जाएगा तो हमारा answer क्या हो जाएगा outward shift option no.1 is the correct answer next हमारा question no.34 which theory in economic proposes that country's exports what they can most efficiently and plentiful produce तो यह पूछ रहा है कि यह किस model में यह किस theory में बताया गया है कि country का export होगा वो जादा होना चाहिए कि जो produce कर रहा है उस country में जादा उसका export भी जो है वो जादा होना चाहिए तो यह किस theory में बताया गया तो यह है theory जो है hexture all-in model option two is the correct answer इसके अनुसार क्या है जो factor of production जो आपको पता है चार factor of production होता है यह अगर आपके पास है तो उस जो product बनेगा उसको export जादा होना चाहिए export जादा होना चाहिए जो factor of production आपके पास परचूर मातरा में है वो और यह इनका कहना है इसके अलावा इनका यह भी कहना है कि अगर आपका जो goods आपका जो product आपके country में नहीं है उसका इभी import उसके साथ इसका भी import होना चाहिए यह किस theory का कहना है यह है Hexture all-in model का कहना है next हमारा question number 35 which theories you use to make long run predictions about exchange rates in a flexible exchange rate system तो यह पूछा है कि एक लचीली विनमेडर प्रणाली में विनमेडरों के बारे में लंबी चोरी भाविसानी करने के लिए किस सिधान को प्यों किया जता है तो जो यह सिधान जो किया जाता है जो theory यूज किया जता है वह है purchasing power parity theory triple P theory जो है उसका यूज किया जाता है तो यह जो important questions है जब अभी पूछा गया तो आने वाल exam के लिए भी important है और यह चारो जो आपको options दिख रहा है interest rate approach portfolio balance approach या फिर balance of payment theory यह चारो important है इसका हम लोग अलग से एक video बनाएंग उसमें इस चारो को discuss करेंगे इसके लाबा इस questions को भी discuss करेंगे और भी कुछ questions को देखेंगे और समझेंगे कि क्या होता है क्योंकि यह बहुत ही बहुत topic है इसको समझने में कम से कम 10-15-20 minute का एक video बनेगा तो वहां पर देखेंगे इस questions को और इसके लाबा और भी questions को देखेंगे इस पर बेस्ट तो यह था इसका जो करेंगे टांसर है हुआ है purchasing power parity theory next है हमारा question number 36 जो हमारा last question है 36 question number 36 जो last question है a dash occurs when a government total expenditures exceed the revenue that it generates excluding money from borrowings तो यह पूछ रहा है कि dash occurs तो क्या होगा तो जो हमारा fiscal deficit होगा जब government का total expenditure जो है वो exceed करेगा revenue से जो total expenditure ज्यादा होगा और revenue क्या है वो कम होगा revenue कम होगा और expenditure वो बढ़ेगा यानि कि expenditure बढ़ेगा और revenue हमारा जो होगा तो यह जो difference होगा that is called fiscal deficit और यह जो है इस में से जो borrowings लिया जाएगा वो हटा के excluding money from borrowings from RBI और some other institute जहां से हम लोग borrowing लेके करते हैं जब यह borrowing ले लेते हैं जब किसी से उधार ले लेते हैं RBI से तब that is called budget deficit लेकिन यहां पर पुछा जा रहा है excluding money from borrowings excluding है तो हमारा answer हो जाएगा fiscal deficit अगर यह including होता अगर यहां पर यह including होता including money from borrowings तब ही हो जाता है budgetary deficit ठीक है लेकिन यहां पर excluding है इसलिए हमारा answer हो जाएगा fiscal deficit जैसा कि आप इस example में भी देख सकते हो कि जो revenue receipts हो गया वो हो गया हमारा इतना इसके अलब जो borrowings लिया गया है वो कितना लिया गया है यह है हमारा expenditure expenditure कितना हुआ है expenditure इतना हुआ और जो total receipt रेट है वह किते हो गया वह भी इतना हो गया तो total receipt, man's total expenditure होगा वह हमारा budget deficit होगा और यह nearly होता है और जो fiscal deficit क्या होगा fiscal deficit में जो borrowing लोते होtte है जो अड नहीं होते हने that इस called fiscal deficit और यह our physical deficit हो जाता है और जितना आपको कोई confusion हो तो आप हमारे comment में पूछ सकते हैं कि कोई confusion हो तो उसको हम reply भी करेंगे और इसके लाबा बांकी topic जो हमारा already uploaded है अगर आपने नहीं देखा तो वह भी देख सकते हैं वह हमारा ancient history, medieval history, modern history और science की जो भी topic है वह भी कवर हो गया next topic जो हमारा वह है politica वह भी देख आपको क्रुआ सकते हैं agora और रिता हैं